नमस्कार, आप देख रहे हैं विंध्य भारत और आपके साथ मैं हूं अंजिता। दो साल पहले आज ही के दिन मध्य प्रदेश कांग्रेस सत्ता से बाहर हो गई थी। साल 2019 की 20 मार्च को कांग्रेस के अपनों ने साथ छोड़ दिया था और कमलनाथ सरकार ने बहुमत खो दिया था। इन दो सालों के बाद भी एक सवाल जस का तस है, क्या जो गलती 2019 में कांग्रेस ने की थी वही गलती वह आज भी कर रही है? आखिर पार्टी चूक कहां कर रही है?
साल 2018 में जिन तात्कालिक मुद्दों पर कमलनाथ सरकार को ध्यान देना चाहिए था, उस पर उसने सोचा ही नहीं। इतना ही नहीं, जिन चेहरों के सहारे कांग्रेस को सत्ता मिली, उसने उन्हीं चेहरों को नजरअंदाज कर दिया। मध्य प्रदेश कांग्रेस को सत्ता से बाहर हुए रविवार को दो साल हो गए। कमलनाथ सरकार पंद्रह साल के सत्ता के वनवास के बाद सूबे के सिंहासन पर काबिज हुई थी। साल 2019 की 20 मार्च को अपनों के पराये होने के कारण तत्कालीन कमलनाथ सरकार ने संख्या गणित कम होने से बहुमत खो दिया था। दो साल बाद भी सवाल यह है कि जो गलती 2019 में की, क्या वही गलती अभी भी कांग्रेस पार्टी की परंपरा का हिस्सा है? सवाल इस बात को लेकर भी है कि पार्टी कहां चूक कर रही है। साल 2018 में सत्ता में वापसी के बाद जो तात्कालिक मुद्दे थे, उन पर कमलनाथ सरकार ध्यान न दे सकी। इतना ही नहीं, बल्कि जिन चेहरों के सहारे कमलनाथ ने प्रदेश की सत्ता हासिल की, उन चेहरों में से एक ज्योतिरादित्य सिंधिया को हाशिए पर डाल दिया। इससे नाराज सिंधिया दल बदल कर बीजेपी में चले गए। सिर्फ सिंधिया समर्थक विधायक ही नहीं, बल्कि कांग्रेस पार्टी के दिग्गज नेता कमलनाथ, अरुण यादव, जीतू पटवारी के करीबी विधायक भी पार्टी को छोड़ बीजेपी में शामिल हो गए। आज भी कांग्रेस के अंदर कई नेता हाशिए पर हैं। सत्ता गंवाने के बाद ये नेता प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ को कई बार आंखें दिखा चुके हैं। कांग्रेस पार्टी के अंदर गुटबाजी अभी भी हावी है। आलम यह है कि पार्टी के कई बड़े नेता मौके मिलते ही प्रदेश अध्यक्ष का आईना दिखाते हैं। कई बार बयान तो कई बार नसीहत देकर और कई बार सोशल मीडिया पर ये नेता अपनी ही पार्टी को कटघरे में खड़ा कर देते हैं। मध्य प्रदेश के निमाड़ में कांग्रेस पार्टी का बड़ा चेहरा अरुण यादव, विंध्य में पूर्व नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह, दिग्विजय सिंह के छोटे भाई लक्ष्मण सिंह सहित कई छोटे बड़े नेता हैं जो मौका मिलते ही पार्टी को कोसते हुए नजर आते हैं। दरअसल यही कांग्रेस पार्टी की कमजोरी है। 2018 के चुनाव से पहले जो कांग्रेस गुटीय राजनीति से ऊपर निकलकर एकजुट नजर आती थी, वह सत्ता में आने के बाद और सत्ता गंवाने के बाद भी गुटों में बटी हुई नजर आती है। इसी गुटबाजी को खत्म करने में कांग्रेस फेल साबित हो रही है और यही कांग्रेस की सबसे बड़ी चूक है। इतना ही नहीं, बल्कि कमलनाथ और दिग्विजय सिंह के बीच बढ़ती दरार भी कई बार मीडिया की सुर्खियां बनी। सिर्फ सड़क पर ही नहीं, बल्कि विधानसभा के अंदर भी कांग्रेस पार्टी अलग-अलग गुटों में बैठी नजर आती है। इसका नजारा हाल ही के बजट सत्र में उस वक्त नजर आया जब कांग्रेस के विधायक जीतू पटवारी ने पार्टी लाइन से बाहर जाकर राज्यपाल के अभिभाषण का सोशल मीडिया के जरिए ही बहिष्कार कर दिया।